मैं कभी किसी जगह नहीं गया और कुछ नहीं सीखा। मैंने अपने जीवन में कभी कोई आध्यात्मिक ट्रेनिंग नहीं ली। लेकिन आज आध्यात्मिकता का ऐसा कोई भी पहलू नहीं है जिसके बारे में मुझे पता ना हो। ऐसा नहीं कि मैं सब कुछ अपने साथ लिए फिरता हूँ। अगर मैं सड़क पर चलता हूँ तो मैं अपने सर में कुछ भी रखे बिना एक बच्चे की तरह चलता हूँ। मेरे सर पर ज्ञान का बोझ नहीं है, लेकिन मुझे जो कुछ भी चाहिए वो हमेशा मेरे पास मौजूद होता है।
But whatever I need is always there with me. Whatever situation comes. Till now in my life, I've never ever felt
किसी भी तरह की परिस्थिति में मेरे जीवन में आज तक मैंने ऐसी परिस्थिति का अनुभव नहीं किया जहाँ मुझे पता ना हो कि करना क्या है।
a situation where I don't know what to do. I'm talking about the spiritual spiritual
मैं आध्यात्मिक पहलुओं की बात कर रहा हूँ, जीवन की भौतिक परिस्थितियों की नहीं।
Spiritual dimensions, never faced a situation where I don't know what to do.
आध्यात्मिक आयाम में कभी ऐसी परिस्थिति नहीं आई जब मुझे पता ना हो कि मुझे क्या करना चाहिए, चाहे वो जो भी हो।
Whatever it is. People who have been closely around me, traveled with me to various places significant, they just can't believe how this can be.
जो लोग मेरे करीब रहे हैं या मेरे साथ कई सारे महत्वपूर्ण स्थानों के सफर पर रहे हैं, वो विश्वास नहीं कर पाते कि ये कैसे हो सकता है। अगर मैं कहीं जाता हूँ तो मैं उस जगह के पूरे इतिहास के बारे में जान जाता हूँ।
If I go to some place, I seem to the whole history of that place.
वहां का भौतिक इतिहास नहीं, वहां का आध्यात्मिक इतिहास, जो भौतिक इतिहास से कहीं ना कहीं मेल खाता है।
Not the physical history of it, the spiritual history of it, which matches with the physical history somewhere. If I go to any place, I just know what this place is about, what
अगर मैं कहीं जाता हूं तो मुझे पता होता है कि वो जगह क्या और कैसी है। तो ये सब पढ़ाई करने से नहीं आता, ये एक अलग संभावना के प्रति ग्रहणशील होने से आता है।
So this comes not by studying, this comes just becoming receptive to a different possibility.
जब मैं एक अलग संभावना की बात करता हूं,
When I say a different possibility, most of the beings who are truly spiritual, they never came out and said anything.
ज्यादातर लोग जो सचमुच आध्यात्मिक हैं, उन्होंने कभी बाहर आकर कुछ नहीं कहा। वो लोग होशियार थे,
They are the smart ones.
क्योंकि जैसे ही आप अपना मुंह खोलकर किसी ऐसे आयाम के बारे में बात करने की कोशिश करते हैं जो लोगों के अनुभव में नहीं है, आप कई तरह की परेशानियों को न्योता दे देते हैं, अंतहीन परेशानियां।
Because the moment you open your mouth and try to say something about a dimension which is not in your experience, you attract so many problems to yourself, endless amount of problems. You can get crucified because you spoke.
आपको अपना मुंह खोलने के लिए सूली पे चढ़ना पड़ सकता है, या फिर आप सूली पे चढ़ने के करीब आ सकते हैं और इसे ध्यान से संभाल कर हर तरह की चालें चलनी होंगी, वरना वो आपको सूली पे चढ़ा देंगे किसी न किसी तरह से।
Or you can come near crucifixion and you have to manage tactics here and there, playing all these tricks, otherwise they will crucify one way or the other.
आज सूली पर चढ़ाने का काम पुराने तरीके से नहीं होता।
Today, crucifixion doesn't happen upon the cross.
वो पुलिस वालों को या टैक्स वालों को या किसी और को बुला लेंगे और किसी न किसी तरीके से आपको रोकने की कोशिश करेंगे।
They'll call the tax man or the police man or this man or that man somehow.
इसीलिए ज्यादातर लोगों ने कभी कुछ नहीं कहा।
So most of them never spoke. This does not mean they did not contribute.
इसका मतलब ये नहीं कि उन्होंने योगदान नहीं दिया।
They, everything that they knew, I usually say they laid their
वो जो कुछ भी जानते थे, मैं अक्सर कहता हूं कि उन्होंने हर जगह अपने अंडे छोड़े हैं। उन्होंने अपने अंडे कई तरह से छोड़े हैं।
they laid their eggs in many ways.
इस ग्रह के अधिकतर दिव्यदर्शियों ने न तो कभी कुछ कहा, न ही कभी किसी को कुछ सिखाया, लेकिन हर वो चीज जो वो जानते थे उन्होंने उसे दुनिया में खास तरह से निवेश कर दिया।
All the mystics on this planet, most of them never spoke or taught anything to anyone. Everything that they knew, they invested in a certain way in the world.
वो हमेशा उपलब्ध है। अगर आप मुझसे पूछें तो मेरे लिए गौतम बुद्ध ढाई हजार साल पहले नहीं हैं, मेरे लिए वो अभी मौजूद हैं।
If you ask me, for me, Gautama, the Buddha, is not two thousand five hundred years ago. For me, he's right now. He's as alive today as he was then, because he's always accessible.
वो उतने ही जीवित हैं जैसे वो उस समय थे, क्योंकि उन तक हमेशा पहुंचा जा सकता है। और इसी तरह ऐसे हजारों हजारों गुरु मौजूद हैं।
And like this, there are thousands masters.
Guru Puja is a kind of a device.
गुरु पूजा एक तरह का साधन है। अगर आप इसे सही तरह से करना जानते हैं तो आप कुछ संभावनाओं को न्योता दे सकते हैं। हम लोगों को गुरु पूजा में एक खास तरह से दीक्षित कर रहे हैं।
Initiating people into Guru Puja in a certain way.
अगर लोगों को पता हो कि गुरु पूजा कैसे करें सही रवैये के साथ, और सारी सामग्रियों के उपयोग का भी एक पूरा विज्ञान है, वो भी एक खास परिस्थिति बनाती है।
If people know how to right and the whole materials
आप एक ऐसा माहौल पैदा करते हैं जिसमें कुछ खास तरह की ऊर्जाएँ और संभावनाएँ आपके निकट आ जाती हैं।
You create a where certain type of energies come close.
तो ये गुरु को आमंत्रित करने का एक तरीका है।
So it is a way of inviting a guru. A guru does not mean somebody you know, somebody you do not know, no.
गुरु का अर्थ कोई ऐसा व्यक्ति नहीं जिसे आप जानते हो या न जानते हो।
Gu means
नहीं, गु यानी अंधकार, रू यानी उसे दूर करना।
means dispelling.
जो भी अंधकार को दूर करे वही आपका गुरु है।
Anything that dispels your darkness is your guru.
तो आप उस आयाम को आमंत्रित कर रहे हैं जो आपके अंधेरे को दूर कर सकता है।
So you're inviting that dimension which can dispel your darkness. Those dimen- that dimension is always alive everywhere in existence.
वो आयाम अस्तित्व में हर जगह हमेशा जीवित होता है। बात सिर्फ उसके प्रति आपकी ग्रहणशीलता की है।
It is just your ability
तो गुरु पूजा एक ऐसा साधन है जो आपको ग्रहणशील बनाता है।
So device to make yourself receptive to a possibility where you invite a dimension which dispels your darkness.
इसमें आप उस आयाम को आमंत्रित करते हैं जो आपके अंधेरे को दूर करता है। इसके पीछे एक पूरा विज्ञान है।
There is a whole science behind doing it.
ये इसे करने का एक सरल तरीका है।
There are more elaborate and powerful ways of doing it.
इसे करने के और भी विस्तृत और शक्तिशाली तरीके हैं। ये एक सरल तरीका है, लेकिन कई बार ये गुरु पूजा एक अलग ही संभावना तक पहुँच जाती है।
This is a very simple way, but many times this Guru Pujas take on a completely different possibility. Uh, else becomes alive and, you know, the situation changes so dramatically simply because device that
कुछ और ही जीवंत हो जाता है और हालात पूरी तरह से बदल जाते हैं एक आसान से साधन की वजह से जिसे वो इस्तेमाल कर रहे हैं।